बाधाएं आएंगी हमको अब तक ना आई हैं किसको चलना है मन्जिल पर जिनको लगेंगे ही काटे उनी को नमशकार मैं हूँ योगेश शर्मा सुनाता हूँ कहानी मालाणी के उस सपूत की जिसने बाजरे की सुकी रोटी खाकर समाज के बीच चेतना की अलक जगाई जिसके पास स्कूल की फीस के पैसे नहीं थी फिर भी पढ़ने में वो मेधावी कहलाया और एक दिन ऐसा भी आया जब उसने विधान सबा पहुँचकर नेता प्रतिपक्ष का गौरव हासिल किया पितना ही नहीं सांसत बनकर देश की संसत तक बाढ़ मेर का मान बढ़ाया हम बात कर रहे हैं तंसिंग की तने राज से तंसिंग बनने की कहानी संगर्शों भरी है इससे समझाने के लिए हमें कुछ पल के लिए उसी में डूबना होगा उन शब्दों के पास जो तंसिंग की मा मोती कमर अपने बेटी के लिए कहती है ये एक आलेख है विदाता ने मेरे भाग्य में केवल छे साल का सुहाग लिखा था होन हार को कोई टाल नहीं सकता बाड मेर से असी किलोमेटर दूर बैर सियाला वही मेरा पीहर और मेरा जनमिस्तान मेरे पिता का निधन हो गया था जब मैं केवल आठ साल की थी समवत 1976 माग का महीना मैं ठाकुर बलवद सिंग्जी महेचा की अरधांगनी बन दुरन का सहरा बांदे हिंगलू से मांग भरे मैंने इस घर में प्रवेश किया प्रेणा सूत्र में भंदे शे साल ही बीते थे कि वे चले गए सदा के लिए उस महायात्रा पर और यहां रह गया मैं मेरा भाग्य और मेरा दुख तने राज विक्रमी संवत 1980 की माग महीने की क्रेश्ण पक्षिक चतूर्ती के सूर्योज से पहले उसने मेरी कोग से जर्म लिया मेरी पहली और अंतिम संतार तने राज बड़ा होने लगा तबी पूर्णिमा के पहले ही प्रेश्ण पक्ष्ण की काली चाया ने हमें आघेरा अभी वैं ठीक से चलना भी नहीं सीखा था कि कुमर तने राज से ठाकुर तने राज हो गया केवल चार साल के अभोद बालक के सिर पर सफेद पाग भांदी गए तो कि उसके पिता चल बसे थे वैं आगे चलकर बाड मेर का नगर पालिका का चैर्मेन बना विधायक बना और फिर सांसत भी बना लेकिन मेरे लिए तो सदा तड़े राज ही रहा औरों के लिए तंसिंग कहानी बहुत बड़ी है तंसिंग के महान व्यक्तित तो बनने की कहानी बहुत लंबी जोद्पूर के चौपासनी स्कूल का ये बैस्ट स्कूलर था और एक दिन प्रदेश के भूस्वामी आंदोलन का प्रमुख नेता भी बना कैसे हुआ ये सब लेकिन पहले बात आखिर क्या था क्या घटा था बूस्वामी आंदोलन के वक्त आईए आपको बताते हैं 1956 में जागिर्दारी उन्मुलन कारून पास किया गया राजस्तान में जागिर्दारों की दो कैटेगिरिया थी ताजमी जागिर्दार और खास चौथी के जागिर्दार कि 1952 के जागिर्देंशन एक्ट का विरोध किया गया साधान राजपूत की जमीन चले जाने से उनकी रोजी कि खतम होने की नौबत आ गई थी कि भूस्वामें अंदोलन एक जून 1955 को शुरू हुआ और एक महीने तक चला और दूसरा अंदोलन तक्रीबन पांच महीने तक चला देश की आजादी के बाद देश में होने वाला यह उस दौर का सबसे बड़ा आंदोलन ता उस समय बीबी.सी लंदन ने कहा था कि यह विश्व का सबसे बड़ा अहिनसात्मक या यू कहें शांती पूर्ण अंदोलन है उस दौर में भूस्वामी अंदोलन के संग के जो द्यक्ष थे वो थे मदन सिंग जिदाता अंदोलनकारी जो थे उनके सिर पर साफा होता था तथा एक बैज लगा होता था जिस पर वीर सैनानी अंकित होता था आयुवान सिंग उडील ने भूमी के तरह कर अंदोलन का संचालन किया तो बाहर तन सिंग, मदन सिंग दाता, रगवीर सिंग जावली जैसे भू स्वामियों के साथ राजपूर नेता डटे रहे यह अंदोलन राजपूर समाज की आनबान और शान का प्रतीक बन गया जागीर उन्मूलन के विरोध में जन्मे इस अंदोलन ने दिल्ली के ततकालीन सरकार को हिलाने का काम किया ततकालीन प्रधान मंतरी पंडित नव जवारलाल नहरू ने अंदोलन कारियों से बात कि और केंद्रिय मंत्री गौविंद बल्लव पंत को आंदोलन कारियों से बादचीत के लिए नियुक्त किया कारण था तन सिंग ने एक जून 1956 को आमरण अंशन शुरू कर दिया था राजस्तान सरकार के रवये के खिलाफ आयूवान सिंग हुडील ने तेज जून 1956 को व्यक्तिकत सत्याग्रे का नोटिस भी दे दिया था आंदोलन की व्यापकता के मद्दे निजर बंडित नहरू ने राजस्तान के तत्कालीन मुख्यमंत्री मोहनला सुकाडिया को बुलाया और कहा कि देश में लोक तंत्र तब तक ही चलेगा जब तक सरकारे अहिन सात्मक आंदोलन को सफल बनाती रहेंगे बंडित नहरू के इस कतन का सुकाडिया पर प्रभाव पड़ा और उन्होंने अपने तत्कालीन राजस्तुमंत्री दामोदर्दास को भू स्वामियों की समश्याओं का निराकरन करने के लिए न्यूक प्या ठाको रगवीर सिंग्जी जावली जिन्होंने भू स्वामी संग की तरफ से दामोदर्दास से वार्ता की सरकार के इसतर पर सुविधाओं का लाब भू स्वामियों को मिले इसके लिए जागीर कलेक्टर और जागीर कमिशनर नियुक्त किये और उनके स्वाम ने बू स्वामियों की पैर्वी करने के लिए राजपू समाज के वकील भी सरकार ने नियुक्त की है कुल मिलाकर इस अंदोलन ने तंसिंग की ख्याती को बढ़ाने का काम किया हाला कि इससे पहले बहुत कुछ हुआ ऐसी सवा का हम जिक्र करना चाहेंगे जो जताती की ततकालीन राजे रजवाडों की सवाएं कैसी होती थी और एक सामान्य राजपूत कैसे उसमें भाग लेता था या नहीं ले पाता था कि सब आसान नहीं था एक सामान ने राजपूत परिवार से आने वाले तंसिंगों, राजे रजवारों, जागिरदारों और राजपूत समाज के हक के लिए हो रहे भू स्वामी आंदुलन का नेत्रत्व सौंप दिया जाए तंसिंग पिलानी में पढ़ रहे थे, बुद्धी जीवियों के बीच तंसिंग अपनी पैचान बना चुके थे उनका बनाया सामाजिक संगठन युवाओं में लोकपुरिय होने लग गया था, उनी दिनों राजाओं का भी एक संगठन बना ऐसे ही एक दिन, राजे रजवाडे, जागिर्दार और सामन्तों की सभा में तंसिंग को बुलाया गया मारवाड राजवाड सभा में तो उनका अपमान तक किया गया और यहां तक कहा गया कि जिसके पास मोटर नहीं, बंगला नहीं, शस्त्र नहीं, वह क्या सभा का कारे कर पाएगा, संगठन चला पाएगा लेकिन जब तंसिंग ने अपनी बात रखी, आविवान सिंग उडीली उस समय साथ थे, तो उन्होंने अपनी वानी से सबको प्रभावित किया, आम राजपूत को ऐसी सभा में आने का अधिकार तंसिंग के कारण मिला, अब आते हैं उस घड़ी की ओर, जिसको जानना जरूरी है, यह तंसिंग के अपने जीवन का सबसे एहम और विराठ काम था, छत्रिय युवक संग की इस्तापना, उन्नी सो चम्बालिस का दिन दिपावली की जगमगाती रात, सारा पिलानी नगर रोश्नी में नहा रहा था, एक साधारन राश्पूत युवक, इस्तानी राजपूत छात्रावाज के अपने कमरे में अकेले बैठा, चंतन मनन में मगन था, मन में विचार आ रहा था, मेरी इस कौम का क्या होगा, क्या मेरा समाज करवड बदलेगा, मेरे समाज को प्रकाशित करने वाली रोश्नी कैसी होगी, कौन ऐसा दीपक बनेगा, मैं अपने इस जीवन में आखिर क्या करूँ, इस युवक की मन की वैथा में से, जनमा उनका संकल्प है, श्री शत्रिय युवक संग का निर्मान हुआ, और ये युवक था, शत्रिय युवक संग का संस्तापक संसिंग् संसिंग् कुऄ को digging you, ma deadly! शत्रिय शेंटबो पुर्य युवक में जरीअ जो हम नई पीडि को दे रहे वो ही है, जो तनसिंजी देखे कायए। और तनसिंजी ने जो साहित्ये दिया, तनसिंजी जो प्रवच्ण दिये है, कि तनसिजी में वम लेख लिखियें उसमें इतनी अद्भुत क्षमता है कि उनको पढ़कर जैसे पत्र लिखाना किशी को उसके छे सेंटेंच पढ़ अपर बनी पूरा लेख लिखर लो है तो इस तरह से जो विचार दिया है वो विचार ऐसा है जो युग युग तक सनातन विचार है मतलब श्रष्टी के आधी से लेकर अंत तक रहने वाला है उसमें यह मतलब नहीं कि क्षात्रिय हो तो यह करो वो करो गोड़े पर चड़ो तलवार लो यूद दिकरो अपने जीवन को ऐसा ब संग तक सकती नहीं होगी चत्री योग संग का काम करने का तरीका राश्ट्रिय स्वंसिवक संग से मेल खाता नजर आता है लेकिन चत्रीय योग संग की परिकल्पना उनिस्टो चंबालिस में ही हो गई थी उस समय तंसिंग की उमर 20 साल की प्रथम अधिवेशन जोदपूर में हुआ था 25 दिसंबर उनिस्टो चियानलिस को पर्थम प्रशिक्षण शिविर जैपूर में हुआ और 22 दिसंबर उनिस्टो च्रीय योग संग की स्थापना दीवस के तौर पर ये मना जाता रहा है और ये गीत भी गाये जाता है चंबालिस की चिंगारी ने 47 में आग लगाई जगी मशाले जागे दीपक नगर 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 ने ली अंगड़ाई अर्थ इस बात का है कि देश को 1947 में आजादी मिली थी चत्रिय योग संग बनाने के प्रारंबिक दिनों में बाग सिंग नेवरी पन्ने सिंग टाइंग और धोकल सिंग भावनानी का सयोग तन सिंग को मिला आईउवान सिंग हुडील के बगर संग बनाने का धै पूरा नहीं होता तन सिंग और आईउवान सिंग ने छत्रिय योग संग में नव चेतना का संचार कर दिया दौनों के सुभाव में अंतर था लेकिन लक्ष एक था तन सिंग पहले संग प्रमुक बने प्रागे चलकर आईउवान सिंग ने इस भूमिका को समाला और तब तन सिंग सरक्षक की भूमिका में आगए आज चत्रिय युवक संग का कार्य राजस्तान से लेकर गुजरात के सागर तर तक है महराष्ट उत्तर प्रदेश बिहार हर्याना मद्द प्रदेश अंद्र प्रदेश तक शिवर लगते हैं उरफ से पच्छिम उत्तर से दक्षिन तक आज शत्रिय युवक संग के अनक्षक की भूमिका में है भगवान सिंग रोल सावसर संग प्रमुक्का दाइत्व निभा रहे हैं लक्षमन सिंग बैणिया का बास और साथी सच्चिव की भूमिका निभा रहे हैं महावीर सिंग सरवडी के कि आये तंसिंग के विचारों को सुनते हैं भगवान सिंग रोल सावसर से जब वह दिवाली तरी दीपक जल रहे थे तो उनके मन में विचार आए खो गए वो कि इस जो दीवाली की जो दीपक है थोड़ देर में भूठ जाएंगे इसी तरह से हमारे भारतवर्स का भाग्य क्या होगा आजाद नहीं हुआ था चमालिष में तो उस समय कैसे लोगों का समस्कारों का निर्मान करना चाहिए यूकों का करना चाहिए और फिर गाव गाव में उ लेकिन उनमें आरशेस और क्षत्रिय यूक संग में जो अंतर है ये क्षात्र धर्म की बात करते हैं जो शास्त्रों के अनुसार आदी धर्म है उनिस सो बावन में स्वाधीन भारत के प्रथम आम चुनाओं का श्री गणेश हुआ जोत्पूर के तत्कालीन महराज अनुवंत सिंग ने मारवाड की सभी सीटों पर अपने उम्मीद्वार खड़े किये राम राज्य परिशत का गठन किया गया तन सिंग को बाडमेर विधानसवा सीट से चुनाओं लड़ाया गया उससे पहले वो बाडमे नगरपालिका के चैर्मन बन चुके थे ख्याती उनकी हो चुके थी चुनाओं जीत कर राजस्तान विधानसवा में पहुचे और आगे चलकर तन सिंग विधानसवा के नेता प्रतिपक्ष भी बने बाद में देश के सबसे बड़ी लोग सभा सीट बाडमेर जेसलमेर से सांसद भी बने वो भी केवल 9000 रुपे खर्ज करके उनको तो टिगट भी नहीं दे रहे थे बड़े बड़े जो ठाकुर साब थे नहीं कि इस गरीब राजबूद को क्या टिक्ट देंगे इसके पास तो साइकिल भी नहीं है हम बटे हैं हमारी बोगर क्यों नहीं देखते तो उस समय अर्मत सिंग जी के माता जी जो जिनको राजदादी मदन कम आज माता जी थे उस समय राज माता थे तो उस समय वो फर्दे के पीछे रह करके बात करते थे तो महराजा साब ने उनको जाकर के कहा अपनी माता जी को कि ये मेरा आदमी है नहीं पहले नहीं कहा वहां लोगों ने विरोद किया तब माता जी ने अर्मन सिंग जी को बला कर के कहा कि ये बात है इनको टिक्ट कैसे देंगे तब उन खुले में गोशना कि कि ये मेरा आजमी है जाए जग ये खड़ा हो रहा है ऐसा मानना पड़ेगा कि महीं खड़ा हो रहा हूं फिर बाड़ मेर में जाकर कि इसी तरह का बासन दिया और विजए हुए तन सिंग का लिबाज दिहाती होता था पाओ में देशी पगरखी और मोटे कपड़े का कमीज दोती पहनावा अलग दिखता था हर साल सांसत के रूप में अपना लेखा जोखा चप्पा कर देना उनकी खूबी रहा तन सिंग ने चत्री युवक्संग जैसा संगठन खड़ा करके और राजस्तान की राजनिती में एक लिहास बना कर जो संदेश दिया है वह आज भी जिन्दा है आज कई प्रमुक्व्यक्ति चत्री युवक्संग के शिवरों को देखने आते हैं और जानते हैं कि आखिर कैसे चत्री युवक्संग के शिवर लगते हैं कैसे होती है या प्रातना कैसे लगता है वर्ग और कैसे होती है उपासना आखिर में मैं तन सिंग के शब्दों में ही यह कहना चाऊंगा स्वर्ग का चाहे ना द्वार दिखाना जाती की फुलवारी में पुश्व बनाना ताकि मैं सौरब से जग को रिजाऊं डाली से थोड़ा भी जाऊंगा तो भगवान तेरी ही नेवेद देवन चरणों में ही आऊंगा हस्ट इंडिया के विशेश शो अध्याय में आपसे विदा लेते हैं फिर इतने कारिकम के साथ आपसे रूबरू होंगे